Hi everyone, welcome to One Line. मेरा नाम है नूर। गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आप HDFC Bank में वन लाख रुपीस का Fixed Deposit कीजिएगा तो एवरी मंथ यानी कि हर महीना आपको कितना इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा। गाइज, अगर आप चाहते हैं कि कुछ अमाउंट आप Fixed Deposit करके हर महीना आप कुछ ना कुछ अमाउंट जो है आ, लेना चाहते हैं इंटरेस्ट के माध्यम से, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि कई सारे डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो गाइज, सबसे पहले आपको जो करना है वो है कि HDFC Bank के ऑफिशियल वेबसाइट में आपको विजिट करना है। विजिट करने के बाद आपको इंटरेस्ट रेट का एक सेगमेंट मिलेगा जिसमें आपको इंटरेस्ट रेट थोड़ा सा चेक कर लेना है। यहाँ पे देखिए Fixed Deposit Interest Rate जो है लेस देन फाइव करोड़ का एक ऑप्शन है, तो लेस देन फाइव करोड़ में मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे देखिए दो करोड़ से नीचे अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट होता है Fixed Deposit में तो उसमें कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो मेंशन किया गया है और राइट हैंड साइड वाला जो है वहां पे मेंशन किया गया है कि दो करोड़ से लेके पांच करोड़ तक। तो मैं यहाँ पे दो करोड़ से नीचे, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैं दिखाऊंगा कि एक लाख रुपया Fixed Deposit में आपको कितना इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा एवरी मंथ, हर महीना। तो यहाँ पे देखिए वन ईयर का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मेंशन किया गया है वो है फाइव पॉइंट टू फाइव परसेंट और अगर आप सीनियर सिटीजन की बात करते हैं तो सीनियर सिटीजन के लिए फाइव पॉइंट सेवन फाइव परसेंट यानी कि पॉइंट फाइव जीरो परसेंटेज ज़्यादा मिलेगा। तो गाइज, अगर आपके फैमिली में कोई सीनियर सिटीजन है तो आप डेफिनेटली फॉर श्योर इस जो है मौके का आप जो है यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे फाइव पॉइंट टू फाइव परसेंट में ही मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगा और आप याद रखना जो भी मैं कैलकुलेशन दिखाऊंगा सीनियर सिटीजन के लिए थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं FD कैलकुलेटर जो HDFC Bank के तौर से दिया गया है, माध्यम से दिया गया है, उसमें मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पे देखिए सीनियर सिटीजन अगर है तो आप येस में क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे टाइप ऑफ Fixed Deposit का जो ऑप्शन है, टाइप ऑफ Fixed Deposit में मैंने यहाँ पे देखिए सिलेक्ट करके जो देखा है तो यहाँ पे री इन्वेस्टमेंट का एक ऑप्शन आ रहा है, यानी कि सालाना सालाना जो अमाउंट बढ़ता जाएगा वो एक है, और एक उसके साथ ही साथ है मंथली और शॉर्ट टर्म, ठीक है। तो मैं जैसे कि आपको बताया था कि मंथली पे आउट में दिखाऊंगा कि एवरी मंथ आपको कितना इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा। डिपॉजिट टर्म जो है, डिपॉजिट टर्म यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया था एक साल के लिए, तो वैसे ट्वेल्व मंथ्स मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया और मुझे नेक्स्ट में क्लिक करना है। जब नेक्स्ट में क्लिक करूंगा यहाँ पे डेट ऑफ Fixed Deposit है। गाइज याद रखना जिस दिन आप Fixed Deposit करते हैं उस डेट के अनुसार जो है आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे अमाउंट ऑफ डिपॉजिट में मैं वन लाख सिलेक्ट कर दूंगा, तो वन लाख मैंने सिलेक्ट कर दिया और साथ ही साथ यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है देखिए ऑटोमेटिक ले लिया है फाइव पॉइंट टू फाइव परसेंट, ठीक है। अब डिस्काउंटेड रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है फाइव पॉइंट टू थ्री परसेंटेज है। ये जब आप मंथली जब जो है ना लाइक इंटरेस्ट में आप लेते हैं Fixed Deposit में, तो उसमें आपको डिस्काउंटेड रेट मिलता है क्योंकि आप सालाना जो है इकट्ठा आप अमाउंट नहीं रख रहे हैं, राइट, आप उसके आगे ही तोड़ के ले रहे हैं। सो, इसीलिए जो है थोड़ा सा डिस्काउंट रेट होता है, बस पॉइंट जीरो टू परसेंट ही यहाँ पे डिस्काउंट रेट है। ऐसा ऐसा जो है लोअर नहीं है। तो यहाँ पे आपको कैलकुलेट में क्लिक कर देना है। कैलकुलेट में क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए आपको एवरी मंथ, ठीक है, 443 करके यहाँ पे अमाउंट दिखाया जा रहा है, आई थिंक, राइट। तो इसे मैं थोड़ा सा आपको स्पेसिफाइड करना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे जो एग्रीगेट इंटरेस्ट अमाउंट जो है ना, एग्रीगेट इंटरेस्ट अमाउंट यहाँ पे दिख रहा है 5223, ठीक है, 5223 रुपया। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा 5223 रुपया या आपको पूरा साल भर में मिलेगा, ठीक है। इसे अगर मैं 12 महीना में डिवाइड करके देखूं, क्योंकि एवरी मंथ तो आप इंटरेस्ट अमाउंट ले ले रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए 435 रुपीज़ मेरा कैलकुलेटर के अनुसार जो है मैंने आपको दिखाया। यहाँ पे देखिए वैसा ही कुछ अमाउंट आपको 443, 444 कुछ मंथली हिसाब से जो बैंकिंग कैलकुलेशन होता है तो उसमें थोड़ा सा जो है डिस्काउंटेड रेट ये वो कहीं सारे जो है कैलकुलेशन लगता है। तो कौन सा महीना में कितना आपको मिलेगा वो भी यहाँ पे दिखाया गया है। ऑन एन एवरेज जो है 430 के अबव ही आपको मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो है जो कि मैंने कैलकुलेशन आपको एक कॉन्सेप्चुअलाइजेशन के लिए बताया। तो आपको अगर लगता है कि ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके लिए सेटिस्फाइड रहेगा आपके अमाउंट के अनुसार, so you can go ahead. And guys इसके रिगार्डिंग मैंने एक और, और भी वीडियो डाला था जो कि मैंने आपको बताया था कि साल भर में अगर आप एक साथ अमाउंट लेना चाहते हैं तो उसमें आपको कितना अमाउंट मिलेगा। तो उसका जो लिंक है वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप काइंडली चेक कर लेना। Guys thank you so much for watching this video, please subscribe this channel.